हाय एवरीवन, मैं हूँ dietitianneenaseth. तो दिवाली निकल गई, तो मैं उसके बाद आज आपको देने जा रही हूँ एक ऐसा सूप जो आपकी बॉडी को भी करेगा डिटॉक्सीफाई, आपके weightloss को स्पीड अप करेगा और आपके मेटाबॉलिज्म को भी बूस्ट करेगा। ये सूप रिच इन प्रोटीन है, रिच इन फाइबर है, कम्प्लीटली फिलिंग है और सबसे अच्छी बात यह है कि इसे सभी तरीके के लोग यूज़ कर सकते हैं, चाहे डायबिटीज़ वाले हों चाहे थायराइड वाले हों। तो ये सूप मैं आपको अभी बनाकर दिखाने वाली हूँ। तो उससे पहले एक रिक्वेस्ट, हमेशा की तरह चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आपके पास सारे नोटिफिकेशन आ जाए जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ। तो मैं आपको बनाकर दिखाती हूँ ये टेस्टी सूप जो रिच इन प्रोटीन है और जिससे आपको मिलने वाला है B12, vitamin A, vitamin E, folate और बहुत सारे मिनरल्स। और बाकी न्यूट्रिशन की बातें मैं साथ-साथ बताती जाऊंगी जब मैं सूप बनाऊंगी। तो आप मेरे साथ आए मेरे किचन में, तो मिलकर बनाते हैं ये टेस्टी सूप जो बहुत ही अच्छा आपको weightloss देने वाला है। ये बेस्ट DinnerRecipe है एंड ट्रस्ट मी, इसको लेने के बाद आप देखेंगे कि आपका बहुत अच्छे से weightloss हो पा रहा है। तो आइए मेरे साथ मेरे किचन में देखते हैं ये कैसे बनेगा।
तो चलिए बनाते हैं ये weightlosssoup, जिसके लिए मैंने ये वोक में थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है, बस इतना ही ऑयल लगेगा टोटल सूप में। और इसमें डाल रही हूँ मैं कुछ खड़े मसाले, जिसमें कि तेज पत्ता, जिसे कि बे लीफ कहते हैं, सिनेमन और साथ में ही क्लोव और कुछ पेपरकॉर्न डाल रही हूँ। और ये सभी आपकी डाइजेस्टिव हेल्थ को बूस्ट करते हैं और सूप में एक बहुत अच्छा फ्लेवर देंगे। तो इसके बाद मैं डाल रही हूँ इसमें चॉप किया हुआ एक अनियन और इसको हमने थोड़ा सा सौते करना है। तो इसको हम पहले थोड़ा सा सौते कर लेते हैं और ये सभी ही चीज़ें आपकी डाइजेस्टिव हेल्थ को बूस्ट करती हैं और सूप का फ्लेवर तो बढ़ाती ही हैं। तो इसके साथ में मैं डाल देती हूँ इसमें चॉप किया हुआ जिंजर और गार्लिक। गार्लिक मैंने थोड़ा सा ज़्यादा लिया है और जिंजर छोटा सा एक लिया है 1 इंच के करीब, और साथ में ही ग्रीन चिली डाल रही हूँ। आप जैसा खाते हो स्पाइस उतना ही डालिएगा। और उसके साथ में एक टमाटो कट करके मैंने इसमें डाल दिया है। अब इसको थोड़ा सा हम सौते करेंगे ताकि ये थोड़ा सा टेंडर हो जाए। और इसके लिए मैं डाल दे रही हूँ इसमें एक चम्मच हिमालयन पिंक सॉल्ट और साथ में ही एक चम्मच के जितना पेपर, और बस यही मसाले इसमें पड़ने हैं। और अब इसके बाद हमने इसमें डाल दी है थोड़ी सी वेजिटेबल्स जो भी आपके पास अवेलेबल हो। मेरे पास बीन्स थी, कैरेट थी और ये तीनों कलर की कैप्सिकम थी, तो इनको मैं इसमें डाल दे रही हूँ। साथ में ही मशरूम कट करके डाल दे रही हूँ। आप यहाँ पे ब्रोकली भी डाल सकते हैं, कैबेज और कॉलीफ्लावर भी डाल सकते हैं, लेकिन ये सूप जब मैं तीनों, अ, डिजीज़ कंडीशन के लिए अगर मैं प्रेफर करूँ तो थायराइड में ब्रोकली और, अ, कॉलीफ्लावर नहीं खाते हैं, तो ये सूप जो है थायराइड और डायबिटीज़ वाले और पीसीओडी वाले भी पी सकते हैं। तो इसमें ऐसी ही वेजिटेबल्स का मैंने यूज़ किया है जिससे कि सभी लोग इसे पी पाए।
अब इन वेजिटेबल्स को हमने उतना ही पकाना है जिससे कि इनकी बाइट आए, तो इनको हमने मशी नहीं करना है, थोड़ा सा इनको हमने क्रंची ही रखना है। तो अब मैं इसमें से ये बे लीफ निकाल दे रही हूँ क्योंकि इसका फ्लेवर अच्छे से आ चुका है। तो अब यहाँ पे डाल देंगे हम दो कप पानी। आप यहाँ पे वेजिटेबल स्टॉक का यूज़ कर सकते हैं। ये है Foxtail millet जिसे मैं सूप में डालने वाली हूँ। इसे मैंने सोक करके बॉयल कर दिया था। इसको आप अपने राइस से रिप्लेस कर सकते हैं और आपका weightloss बहुत ही अच्छा स्पीड अप हो जाता है। इसमें B12 होता है, फोलेट होता है और ये आ, मैं इसमें एक कप भर के डाल दे रही हूँ सूप में। और इससे क्या होगा कि आपको किसी मैदा वगैरह को डालने की ज़रूरत नहीं है और इस तरीके से आप किसी और भी मिलेट का यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि रागी और या फिर आप यहाँ पे बाजरा या कोई और मिलेट भी डाल सकते हैं। लेकिन ये जो मैंने होल डाला है इससे एक अच्छी बाइट भी रहती है सूप में और आपको जब खाते हुए ही पीते हैं तो आपका जो है क्रेविंग्स जो है, जो आपको भूख लगी होती है शाम को, बहुत बहुत अच्छे से शांत हो जाती है। तो इस तरीके से ये एक से दो बॉयल आ गए कवर करके, तो ये हमारा सूप बनकर बिल्कुल तैयार है। तो यहाँ पे मैं गैस कर देती हूँ बंद और उसके बाद हम इसमें एक लेमन का जूस डाल देंगे। गैस बंद करके डालिएगा, उससे लेमन का कड़वा फ्लेवर नहीं आता है। तो इसको मैंने गैस बंद करके एक लेमन स्क्वीज़ कर दिया है। अब हम इसको कर लेते हैं सर्व। तो देखिए इसमें किसी भी स्टार्च की ज़रूरत नहीं है कि बहुत ही अच्छा थिक कंसिस्टेंसी का बना है और ये कम्प्लीटली फिलिंग भी है। तो ऊपर से मैं डाल दे रही हूँ थोड़ा सा भुना जीरा पाउडर, जो अगेन आपके weightloss को बूस्ट करता है, साथ में आपकी डाइजेस्टिव हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। तो ऊपर से डाल दे रहे हैं हम कोरिएंडर लीव्स, आप मिंट लीव्स का भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसको आप एक बाउल भर के डिनर में लेंगे तो weightloss बहुत अच्छा स्पीड अप हो जाएगा, तो ज़रूर बनाएं।
तो इस सूप का इस्तेमाल आप डिनर में कर सकते हैं क्योंकि डिनर के लिए ये बेस्ट रेसिपी है। उसके अलावा आप इसे लंच में भी ले सकते हैं। और ये सूप जो है रिच इन प्रोटीन है, इसमें B12 है और आपने देखा कि इसे मैंने Foxtail millet का इस्तेमाल किया है इसको बनाने के लिए। तो ये बहुत ही टेस्टी भी है और साथ में ही न्यूट्रिशियस भी है। इससे आपको विटामिन ए और ई भी मिल जाता है, फोलेट भी और बहुत सारे मिनरल जैसे कि फॉस्फोरस, कैल्शियम, मैग्नीशियम, सोडियम। तो ये सूप जो है diabetes वालों के लिए अच्छा है, heart health वालों के लिए अच्छा है, साथ में ही थायराइड वाले भी इसे ले सकते हैं। ये आपके डाइजेस्टिव इश्यूज को भी ठीक करता है और ये बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है आपकी weightloss जर्नी के लिए। तो इस सूप का आप डिनर में यूज़ कर सकते हैं, जिससे कि आपका weightloss बहुत अच्छा स्पीड अप हो सकता है। और उसके साथ ही ये कम्प्लीटली फिलिंग है, तो डिनर में जब आप इसे लेंगे तो आपको भूख बिल्कुल नहीं लगने वाली है। तो इस सूप का जब भी आप यूज़ करें तो मुझसे फीडबैक ज़रूर शेयर करें कि इससे आपको क्या बेनिफिट हुए।
चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि आपको सारे हेल्दी अपडेट्स मिलते रहे। और इस सूप का जब भी आप यूज़ करें तो मुझसे एक पिक्चर ज़रूर शेयर करें। मुझसे कस्टमाइज डाइट प्लान लेने के लिए चैनल की डिस्क्रिप्शन और अबाउट सेक्शन में पूरी डिटेल है, तो वहाँ से जाके आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ आपके साथ एक नई weightlosssoup recipe के साथ। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।